Hello everyone, welcome to NEET UG in 10 brought to you by Unacademy, जो कि इंडिया का लार्जेस्ट ऑनलाइन लर्निंग प्लेटफॉर्म है। यहाँ आपको मिलती हैं daily live classes, live test and quizzes, structured courses and unlimited access 24/7 हमारे जितने भी वीडियो लेक्चर्स हैं, जितने भी स्टडी मटेरियल्स हैं उनकी। लेकिन उसके लिए आपको हमसे जुड़ना होगा। Unacademy Learning App download करिए गूगल प्ले स्टोर पे जाके या iOS app store पे जाके, एंड then आपको लेना होगा हमारा NEET UG का पेड Subscription हमारे सारे फीचर्स अवेल करने के लिए। इसके लिए आपके पास कई ऑप्शंस अवेलेबल हैं, 1, 3, 6, 12, 24। सिंस NEET UG का सिलेबस थोड़ा वास्ट होता है, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, इसलिए एक साल या दो साल का पैकेज सबसे ज़्यादा पॉपुलर एंड मोस्ट रिकमेंडेड भी है। एंड स्पेशली जो बिगिनर्स हैं उनके लिए तो ये बहुत ही ज़्यादा एडवांटेजियस है। और आप देखेंगे कि एक साल का पैकेज जो सिक्स, जो थर्टी थाउजेंड का है उसमें आप सिर्फ सिक्स थाउजेंड और ऐड करेंगे तो आपको मिल जाएगा दो साल का पैकेज। इतना ही नहीं, अगर आप मेरा रेफरल कोड अपनी स्क्रीन में नीचे रेड में आप देख सकते हैं, ये यूज़ करेंगे तो आपको मिलेगा एक्स्ट्रा टेन परसेंट का ऑफ जो भी हमारी बेस प्राइसेस हैं। मेरा नाम लव किशोर श्रीवास्तव है, मैकगिल यूनिवर्सिटी कनाडा में एज अ रिसर्चर मैं इस समय काम कर रहा हूं और आप पर्सनली मुझसे जुड़ना चाहते हैं तो मैंने अपना टेलीग्राम लिंक नीचे ऐड कर दिया है। तो अब बात करेंगे हम नेक्स्ट सिस्टम जो कि है नर्वस एंड एंडोक्राइन सिस्टम। ठीक है, तो नर्वस और एंडोक्राइन सिस्टम में क्या हुआ? एंडोक्राइन सिस्टम में ज़्यादा नहीं जानना है हमको। एंडोक्राइन सिस्टम वो होते हैं जो, अच्छा सबसे पहले एंडोक्राइन की बात करें तो एंडोक्राइन ग्लैंड्स कौन सी ग्लैंड्स होती हैं? इनको हम बोलते हैं डक्टलेस ग्लैंड्स। क्यों? क्योंकि इनका सीक्रीशन डायरेक्ट ब्लड में होता है, ये सीधे सीधे ब्लड में अपना सीक्रीशन डालती हैं, कोई इनसे डक्ट नहीं जाती है। ठीक है, तो ये इसीलिए हम इसको एंडोक्राइन ग्लैंड्स बोलेंगे and basically they secrete hormones. ठीक है, तो एक बेसिक चीज तो हमने ये जान ली। अब Nervous System की अगर बात करें तो Nervous System में कौन सी चीजें आती हैं? ब्रेन आता है, नर्व्स आती हैं, स्पाइनल कॉर्ड आती हैं, ये सब चीजें आती हैं जो मैं ह्यूमन की बात कर रहा हूं। अब हम कंपेयर करके देखेंगे कि फ्रॉग में क्या डिफरेंस है और क्या है क्या नहीं है। ठीक है, चलिए फिर स्टार्ट करते हैं। The system for control and coordination is highly evolved in the frog. ये मैंने आपको पहले भी बताया है कि neural system in coordination with the endocrine system तभी काम करेगा, तभी बॉडी को कंट्रोल कर पाएगा एंड कोऑर्डिनेटेड वे में, एक सुचारू रूप से हर चीज एक ऑर्डरली वे में फॉलो होगी। अब बात आती है it includes both the neural system and the endocrine glands. ठीक है, ये मैंने आपको पॉइंट बता ही दिया। अब बात आती है the chemical coordination of various organs of the body is achieved by hormones which are secreted by the endocrine glands. ये मैंने आपको बता ही दिया। अच्छा, एंडोक्राइन ग्लैंड्स की बात की जाए, चलिए आगे देख ही लेते हैं पहले।
The prominent endocrine glands found in the frog are pituitary, thyroid, parathyroid, thymus, pineal, pancreatic islets, adrenals and gonads. तो आप देखेंगे कि यही यही चीजें तो ह्यूमंस में भी मिल रही थी, ठीक है ना। देखो पिट्यूटरी की अगर बात करें, इसी को बोलते हैं master of the master gland. Pituitary क्या करती है कि मेनली ये वो हार्मोन सिक्रीट करती है जो बाकी चीजों को कंट्रोल में करता है, ठीक है ना। बाकी चीजों से कहेगा कि भैया तुम रिलीज हो जाओ, कुछ से कहेगा कि तुम नहीं रिलीज मत हो, रुक जाओ, ठीक है। तो ये अलग-अलग इंडिविजुअल जो एंडोक्राइन ग्लैंड्स है, इनके हार्मोन्स का क्या काम है, ये सब हमने डिटेल में डिस्कस किया था जब हम एंडोक्राइन सिस्टम पढ़ रहे थे। तो जिनको नहीं पता है वो, वो वाला लेक्चर जाके देख सकते हैं एंड उनको एक ब्रीफ आइडिया लग जाएगा सारी ग्लैंड्स का, ठीक है। अच्छा, अब बात करते हैं हम, तो ये एंडोक्राइन ग्लैंड्स का तो मैंने आपको बता दिया क्या करना है आपको। Nervous System पे आ जाए तो Nervous System में भी आप देखेंगे तो nervous system is organised into a CNS, यानी कि सेंट्रल Nervous System, जिसमें आपका ब्रेन और ब्रेन का ही एक्सटेंशन जाता है ना वर्टिब्रल कॉलम के थ्रू, जिसको स्पाइनल कॉर्ड बोलते हैं। आप देखिए पीछे क्या होता है हमारे, हमारी बात कर रहा हूं मैं अभी, हमारा स्कल है, स्कल के पीछे एक ओपनिंग होती है जिसको बोलते हैं फोरामेन ऑफ मैग्नम। तो ये जो ब्रेन होता है ये कॉर्ड की तरह वर्टिब्रल कॉलम से नीचे जाता है, ठीक, वर्टिब्रल कॉलम उसको प्रोटेक्ट करता है, वर्टिब्रल कॉलम का जो सेंट्रल कैनाल है उसमें से जाता है वो, उसको बोलते हैं स्पाइनल कॉर्ड, ठीक है। तो वो वाली जो चीज़ है ब्रेन और स्पाइनल कॉर्ड जो होता है वो सेंट्रल नर्वस का सिस्टम का पार्ट होता है। लेकिन अभी आप देखेंगे कि ये जो स्पाइनल कॉर्ड नीचे आया, इसी से ढेर सारी ढेर सारी नर्व्स निकलती हैं, ठीक है। अच्छा, नर्व्स भी दो तरीके की हो सकती हैं, एक होती है क्रेनियल, एक होती है स्पाइनल, ठीक है। ये होती हैं पेरिफेरल Nervous System का पार्ट, और एक और सिस्टम होता है जिसको बोलते हैं ऑटोनॉमिक Nervous System, जिसमें दो चीजें आती हैं, सिंपैथेटिक एंड पैरासिम्पैथेटिक, ठीक। सब कुछ एनिमल, ह्यूमंस के पर्सपेक्टिव में हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। फ्रॉग के लिए थोड़ी सी बातें और कर लें। There are 10 pairs of cranial nerves arising from the brain. Cranial nerves क्या होती हैं? जो सीधे सीधे ब्रेन से निकलती हैं। स्पाइनल नर्व्स क्या होती हैं? जो ये वाली हैं स्पाइनल कॉर्ड से, ठीक है। Brain is enclosed in a bony structure called the brain box which is known as cranium, हमारे अंदर भी जो प्रेजेंट है, ठीक है। क्योंकि ब्रेन तो इतनी इंपॉर्टेंट चीज है, आप सोचिए ऐसे हल्का सा आपका सर कहीं भिड़ जाए तो ब्रेन पे चोट लग जाएगी ना, अगर ब्रेन अच्छे से प्रोटेक्टेड नहीं है तो। ये brain box cranium bony structure present होता है, बोन से, स्ट्रॉन्ग बोन से बना हुआ होता है, जो आपके ब्रेन को अच्छे से प्रोटेक्ट करेगा। इस केस में आपकी बजाय फ्रॉग की बात कर लो। The brain is divided into क्या होगा? ब्रेन में भी तीन, सबसे आगे का पार्ट जो होता है उसको फोर ब्रेन बोलेंगे, बीच का पार्ट जो होगा वो मिड ब्रेन आएगा, एंड पीछे का पार्ट हुआ हाइंड ब्रेन।
ठीक है, अब देखिए आप फोर ब्रेन जो आगे का पार्ट है, तो होता क्या है, हमारे बहुत सारे सेंसेशंस भी आपने देखोगे, बहुत सारी चीज़ें हैं बॉडी में जो कंट्रोल होनी है, तो ये ब्रेन के पार्ट्स भी हैं। जैसे आगे का पार्ट जो है वो कुछ स्पेसिफिक चीज़ें कंट्रोल करेगा, बीच वाला पार्ट कुछ और करेगा, हाइंड ब्रेन कुछ और करेगा। तो ये देख लेते हैं कि फोर ब्रेन क्या करता है। ऑलफैक्ट्री लोब्स प्रेजेंट होते हैं। ऑलफैक्ट्री मतलब सूंघने की शक्ति, स्मेल करने की शक्ति। पेयर्ड सेरेब्रल हेमिस्फीयर्स प्रेजेंट होता है वहां, एंड अनपेयर्ड डायनसेफेलॉन। ठीक है, तो ये चीजें बहुत छोटी-छोटी सी हैं, लेकिन आपको याद रखना है, नहीं तो आगे बहुत समस्या होगी। तो ये कॉपी पेन लेके बैठ जाओ और लिखते रहो इसको। The mid brain is characterized by a pair of optic lobes. तो सीधे आप सोच सकते हैं क्वेश्चन इससे क्या बनेगा, आपसे पूछेगा ऑप्टिक लोब्स जो है वो किस पार्ट में मिलता है, फोर ब्रेन, मिड ब्रेन या hind brain. Answer is mid brain. ठीक है, ऑल्फैक्टरी लोब किसमें मिल रहा था, फोर ब्रेन। हाइंड ब्रेन में फिर क्या मिलेगा, consist of cerebellum and medulla. तो जहां पे ये दोनों का नाम आता है, सेरिब्रम एंड मेड्यूला, जनरली ये बॉडी की इनवॉलंटरी, इनवॉलंटरी क्या होता है, जैसे हार्ट रेट हो गया, रेट ऑफ रेस्पिरेशन हो गया, ये ये सब चीज़ जो हमारे कंट्रोल में नहीं होती वो इनवॉलंटरी हुआ। वॉलंटरी क्या हुआ, हम जब चाहे तब अपना हाथ उठा लें, है ना, ये वॉलंटरी हुआ। अब बात आती है द मेड्यूला, आपको पहले भी बताया, the medulla oblongata passes out the foramen magnum, ठीक है, and continues in the spinal cord which is enclosed in the vertebral column. ये कहानी आपको पहले ही पता थी कि वर्टिब्रल कॉलम का स्ट्रक्चर देखोगे तो इसमें एक सेंट्रल कैनाल होती है, ठीक है, बाकी जो भी वर्टिब्रा बना हुआ है एंड एक के ऊपर एक ऐसे अरेंज होते हैं वर्टिब्रल कॉलम्स, ठीक है, तो इसमें सब में ऐसे छेद होगा एंड इसी छेद से ऐसे निकलता है आपका स्पाइनल कॉर्ड और बीच बीच से निकलेंगी स्पाइनल नर्व्स, ठीक है, ये होता है पूरी कहानी। अब बात आती है frog has different types of sense organs. क्या क्या होती है, touch, taste, smell, vision and hearing. तो आपने देखा, ठीक है, ये सब चीजें तो हमारे अंदर भी है। तो फ्रॉग का ब्रेन अच्छा खासा डेवलप है जो ये सब समझ लेता है, ठीक है ना, तो ये ध्यान रखना चीजों का। आगे देखो, out of these eyes and internal ears are well organized structures and the rest are cellular aggregations around nerve endings. ठीक है, इसमें क्या है, ये उतना डेवलप नहीं होता सिस्टम जितना ह्यूमंस में हो जाता है, लेकिन ईयर्स और आईज ये इनका प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन है। बाकी सब क्या है, एग्रीगेशन, इकट्ठा हो गई, ये ढेर सारी नर्व सेल्स हो गई जिनके अंदर प्रॉपर्टीज है सेंस करने की, ठीक है, ऐसा कोई बहुत प्रॉपर ऑर्गेनाइजेशन नहीं मिलता वहां। ओके, अब आती है eyes in a frog are a pair of spherical structures situated in the orbit. हमारी भी आईज जो होती है हमारे स्कल में, आप देखेंगे दो छेद होते हैं जिसमें आई फिट होती है, लॉज होती है, उसको बोलते हैं ऑर्बिट। तो याद रखना ऑर्बिट किसके लिए होती है, आईज के लिए।
अब बात आती है these are simple eyes possessing only one unit. अब तक हमने कंपाउंड आईज पढ़ी थी जिसमें ढेर सारी आंखें थी, ढेर सारी छोटी छोटी आंखें थी सिंपल। इसमें एक सिंपल आंख होती है जैसे हमारी होती है, एक ही लेंस होगा, ठीक। एक्सटर्नल ईयर जो है इसमें गायब होता है, ठीक है, लेकिन टिम्पैनम होता है जो कि हम बाहर से देख सकते हैं, ठीक, जो हियरिंग और बैलेंस का काम करेगा। तो वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, सब्सक्राइब करो, कमेंट करो एंड LUV10 कोड यूज करके Unacademy से जुड़ना, मुझसे पर्सनली जुड़ना है तो मैंने टेलीग्राम लिंक ऐड कर दिया है।